बच्चों यहाँ पर हम लोग Class 8 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो olympiad में आपके पूछे आएंगे। ठीक है, olympiad में जो क्वेश्चंस आएंगे वो कुछ इसी तरीके के होंगे। पहले हम लोग देख लेते हैं कैसा पैटर्न रहेगा। पैटर्न के बाद जो सिलेबस है वो Class 8 का ही है, कुछ उसमें ज़्यादा नया नहीं है। आप सिलेबस देख लीजिएगा, यहाँ पर देखिए सिलेबस भी लगा हुआ है। ठीक है, हिस्ट्री के आपके सबसे पहले कितने क्वेश्चंस मिलेंगे, 20 क्वेश्चन मिलेंगे, ज्योग्राफी के 15, सोशल और पॉलिटिकल साइंस लाइफ मतलब सिविक्स के 10 होंगे और अचीवर सेक्शन में 5 क्वेश्चन होंगे। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होंगे 50 क्वेश्चन होंगे और 1 घंटे का टाइम रहेगा, मतलब बहुत जल्दी करना पड़ता है पेपर को। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा कि जो पैटर्न है, जो इसके, अ, एमसीक्यूज हैं वो हम लोग ने प्लेलिस्ट में दिए हैं आप लोग को। प्लेलिस्ट को आप लोग फॉलो कर सकते हैं और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया Silent Valley National Park in Kerala. तो पहली बात याद रखिएगा, जो साइलेंट वैली नेशनल पार्क है कहाँ पर है, तो केरला में है। Is home to large population of which endangered primate. तो किस प्राइमेट, मतलब प्राइमेट मतलब कह सकते हैं जो बनमानुस की जनजाति होती है। ठीक है, बनमानुस कहें या उसको एक तरीके से गोरिल्ला या ओरंगोटैंग, यही सब जो लोग होते हैं, लोग कहें या जानवर कहें, तो पूछा गया कौन सा प्राइमेट होता है। प्राइमेट को प्राइमेट ही मान के चलिए और कुछ ना मान के चलिए। ठीक है, तो यही पूछा गया है। तो इसमें अगर देखें तो सबसे ज्यादा साइलेंट वैली में क्या पाया जाता है, तो लायन टेल्ड मैकेऊ पाया जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इंडिया में लायन टेल्ड मैकेऊ पाया जाता है। और ये कहाँ पाया जाता है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क में पाया जाता है। और ये कहाँ पर है, केरला में है। ठीक है, और ये एक हॉटस्पॉट भी है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर, अ, सेकंड में देखिए क्या कहा गया। सेकंड में कहा गया which of the following state in India is not prone to tropical cyclone. अब देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन बताना है कहाँ पर नहीं आता है। तो देखिए बिहार जो है कोस्टल रीजन तो है नहीं, तो यहाँ पर ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं आएगा। उड़ीसा हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, तमिलनाडु हो गया, ये अगर आप देखेंगे तो ये समुद्र के आसपास लाई करते हैं, मतलब इनके किनारे पे समुद्र आपको जरूर देखने को मिलेगा और जहां पर समुद्र होता है वहां ट्रॉपिकल साइक्लोन जरूर आएंगे। Who introduce doctrine of lapse. अब देखिए डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये वही, अ, डॉक्ट्राइन है जिसकी वजह से रिवोल्ट ऑफ 1857 हो गया था। ठीक है, मतलब यहाँ पर हुआ, मतलब और भी बहुत सारे कारण थे रिवोल्ट ऑफ 1857 के, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा कारण था क्योंकि इसमें क्या था कि जो ब्रिटिशर थे वो प्रिंसली स्टेट्स को हड़प ले रहे थे, स्टेट्स को ही हड़प ले, हड़प ले रहे थे, तो हड़प नीति इसको कही गई है। ये कौन लेके आया था पूछा गया है, तो ये लेके आया था लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, अच्छा ये लॉर्ड क्यों होते हैं, इनको लॉर्ड क्यों लगाया जाता है, तो लॉर्ड एक उपाधि है जो ब्रिटिश की पार्लियामेंट देती थी, या ये लैंड होल्डर्स होते थे या लैंड लॉर्ड्स होते थे, इन्हीं लिए इनको क्या कहा जाता था, लॉर्ड कहा जाता था। ठीक है, मेनली ब्रिटिश में ये चीज कही जाती थी। Which tribal group inhabited the Chota Nagpur plateau region. अब देखिए छोटा नागपुर प्लेट्यू रीजन में कौन से ट्राइबल रहते हैं, अ, मतलब रहते थे या रहते हैं, अभी भी रहते हैं हालांकि, तो ये मुंडाज हैं। ठीक है, मुंडाज जो है वो मेनली कहाँ पे आते हैं, छोटा नागपुर, अ, प्लेट्यू रीजन पाए जाते हैं। और मुंडा, मुंडा रिबिलियन भी हुआ था, ये इससे भी रिलेटेड है।
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया रविन्द्रनाथ टैगोर स्टैब्लिश दी। अब देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या स्टैब्लिश किया है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो महाराजा सयाजी राव बिल्कुल गलत है, ये यूनिवर्सिटी नहीं स्टैब्लिश करी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी भी इन्होंने नहीं स्टैब्लिश करी है, ठीक है। अगर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पूछी जाए तो सर सैयद अहमद खान ने स्टैब्लिश करी है। किसने? सर सैयद अहमद खान ने स्टैब्लिश करी थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। विश्व भारती यूनिवर्सिटी जो है ये बिल्कुल सही है, ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने स्टैब्लिश करी। कहाँ पर है? तो ये वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछा जाएगा। एक चीज और याद रखिएगा, ये भारत की फोर्टी फर्स्ट, ठीक है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन गई है। क्या बन गई? वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन गई है। और फोर्टी सेकेंड कौन सी वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी है? तो फोर्टी सेकेंड बनी है होयसाला के, जो होयसाला एक मतलब पहले किंगडम होती थी, तो उसके जो टेम्पल्स हैं कर्नाटका में, उसको क्या बना दिया गया है? फोर्टी सेकेंड वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, सिक्स क्वेश्चन में कहा गया, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर लोकसभा की बात हो रही है, इसका मतलब ये सिविक्स से रिलेटेड है, पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है। Which of the following is not eligible, not an eligibility criteria to become member of Lok Sabha. अब लोकसभा को के मेंबर बनने के लिए क्या एलिजिबिलिटी नहीं चाहिए आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहली चीज याद रखिएगा, दो हाउसेज हैं। अगर आप पार्लियामेंट देखेंगे, पार्लियामेंट में तीन चीजें होती हैं, ठीक है। एक आप पार्लियामेंट में अगर आप देखेंगे तो लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है और प्रेसिडेंट होता है, ठीक है। लोकसभा को क्या बोला जाता है? तो इसको लोअर हाउस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लोअर हाउस कहते हैं, ठीक है। और जो राज्यसभा होता है उसको अपर हाउस या काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहा जाता है, ठीक है। और प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट में इंक्लूडेड है, याद रखिएगा, ठीक है। तो पार्लियामेंट में तीन चीजें होती हैं, प्रेसिडेंट को भी इंक्लूड करेगा नहीं, प्रेसिडेंट कुछ और नहीं है। तो candidate must be a citizen of India, तो लोकसभा का मेंबर वही बन सकता है जो भारत का नागरिक हो, बिल्कुल सही बात है। एज कितनी होनी चाहिए? पच्चीस साल से ज्यादा की एज होनी चाहिए। अगर पच्चीस साल से कोई कम की एज वाला है, मतलब चौबीस साल थ्री सिक्सटी फोर डेज का भी अगर कोई होगा तो वो भी एलिजिबल नहीं है लोकसभा का मेंबर बनने के लिए। He should have the citizenship of another country, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। अनदर कंट्री की अगर सिटीजनशिप है तो वो तो बिल्कुल भी लोकसभा का मेंबर नहीं बन सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, the court is also known as court of record. अब देखिए कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड किसको कहा जाता है ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। देखिए because it records and prints all its proceeding and judgement, तो जो भी प्रोसीडिंग्स और जजमेंट होती हैं उसको रिकॉर्ड करने का काम वो कोर्ट करती है, इसीलिए उसको कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहते हैं। अब रिकॉर्ड क्यों करती है? क्योंकि मान लीजिए उससे छोटी कोई कोर्ट में उसी तरीके का कोई भी डिसीजन आता है या कोई भी केस आता है तो वो अपर कोर्ट में जैसा निर्णय लिया गया था, जो भी उसका ये कह सकते हैं, जो भी उसका सोल्यूशन दिया गया था, वही सॉल्यूशन लोअर कोर्ट भी देती है उसी निर्णय को पढ़ के, ठीक है। तो हाई कोर्ट को नहीं कहते हैं, मेनली किसको कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं, क्योंकि ये क्या है, सबसे ऊपर की कोर्ट है। इसको कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड इसलिए कहते हैं क्योंकि मान लीजिए हाई कोर्ट में कोई भी डिसीजन आता है और उसी तरीके का डिसीजन पहले सुप्रीम कोर्ट उसका निर्णय दे चुकी है, तो हाई कोर्ट भी क्या करता है, उसी डिसीजन को पढ़ेगा और उसी हिसाब से वो निर्णय लेगा। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को क्या कहता है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहा जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया Nirmal Gram Puraskar has been launch to promote. अब देखिए निर्मल ग्राम नाम से पता चल रहा होगा, निर्मल मतलब होता है साफ सुथरा, मतलब सैनिटेशन की बात हो रही है। ग्राम मतलब गांव होता है। तो इसका जो पुरस्कार है वो किसके लिए लॉन्च होगा? तो रूरल सैनिटेशन के लिए इसको लॉन्च किया गया है। अर्बन सैनिटेशन बिल्कुल गलत, education बिल्कुल गलत, एम्प्लॉयमेंट बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट पे आते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन को देखेंगे। तो देखिए नाइन्थ क्वेश्चन में कहा गया विच ऑफ द, तो देखिए इसमें कहा गया which of the following statement are correct. तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है पूछा गया। तो British and Marathas fought three wars. तो देखिए एंग्लो मराठा वॉर हुई थी और एंग्लो मराठा वॉर कितनी हुई थी? तीन हुई थी, याद रखिएगा। तीसरी जो एंग्लो मराठा वॉर हुई थी उसी में ये निर्णय लिया गया था कि जो मराठा का मा, मा, जो मराठा का पूरा रीजन था वो ब्रिटिश ने ऑक्यूपाई कर लिया था और जो महारा जो मराठा के पीएम होते थे, ठीक है, मेनली इनको पेशवा कहते थे, इनको कहाँ भेज दिया गया था? कानपुर के पास एक जगह है, ठीक है, वहां पर इनको क्या कर दिया गया था, भेज दिया गया था, जिसको बिठूर कहते हैं, ठीक है। अब आपको पता होगा इसके बारे में, नाना साहब ने यहीं से रिवोल्ट भी किया था। ब्रिटिश अनेक्स्ड सिंध इन 1849, ये गलत है। In 1833 law commission was appointed. देखिए 1833 में लॉ कमीशन को अपॉइंट किया गया था। क्यों अपॉइंट किया गया था आगे देख लेते हैं। तो इंडियन लॉज को कोडिफाई करने के लिए अपॉइंट किया गया था अठारह सौ सैंतीस में, बात बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन जो हो जाएगा that will be the correct answer. Question number दसवां देखते हैं, टेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया। तो देखिए इसमें कहा गया है select the option that correctly identifies our fundamental right. तो फंडामेंटल राइट इनमें से कौन कौन सी है आपको बताना है यहाँ पर। तो right against exploitation fundamental right है, बिल्कुल सही है। Right to freedom of religion है, ये बिल्कुल सही है। राइट टू इक्वालिटी है, बिल्कुल सही। राइट टू फ्रीडम भी है, ठीक है। और पांचवा देख लेते हैं, तो चारों तो हैं, इसके बाद पांचवा देख लेते हैं। पांचवे में क्या कहा गया है, तो देखिए पांचवा कह रहा है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो है ये आर्टिकल नंबर 32 है, ये भी क्या है, ये भी हमारा एक फंडामेंटल राइट है। तो इसमें जो ऑप्शन है वो सारे के सारे ऑप्शन सही है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, 1 2 3 4 5 ऑल आर करेक्ट. तो इस तरीके से क्वेश्चंस हो गए। इसके अलावा और भी कई सारे क्वेश्चंस हैं जो हम लोग ने प्लेलिस्ट में लगाए हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके अपना रिवीजन और अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।